आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि a 10 kg boy standing in a 40 kg boat is floating on water is at 20 metre away from the shore of the river. So एक रिवर के शोर से 20 मीटर दूर एक बोट फ्लोट कर रही है जिसका मास है 40 केजी और उसके ऊपर 10 केजी का बॉय खड़ा हुआ है। So if the boy moves 8 metre on the boat towards the shore then how far is he from the shore. हमें यहाँ पे एज्यूम करना है कि कोई फ्रिक्शन एक्ट नहीं कर रहा है बोट और वाटर में। सो, यहाँ पे अगर हम सिचुएशन को देखें तो सिचुएशन कुछ ऐसी है कि हमारे पास ये है, यहाँ पे इस तरफ है रिवर और इस तरफ है ग्राउंड या फिर शोर। हाँ, इसके यहाँ पे रिवर में 20 मीटर दूर एक बोट है जहाँ पे बॉय स्टैंड कर रहा है। तो सपोज यहाँ पे हमारी एक ये बोट है कुछ इस तरीके से और इसके किसी एक पॉइंट पे यहाँ पे ये बॉय स्टैंड कर रहा है। तो बॉय के डिस्टेंस जो है शोर से 20 मीटर के बराबर है। इसके बाद ये थोड़े टाइम के बाद ये 8 मीटर दूर ट्रेवल करता है। सो सपोज अगर ये इसे बोट से इस पॉइंट से हट करके इस पॉइंट पे आना हो तो ये यहाँ पे आएगा और ये डिस्टेंस है 8 मीटर। सो कुछ लोग यहाँ पे डायरेक्टली इसे 12 मीटर डिस्टेंस कह सकते हैं शोर से, क्योंकि ये डायरेक्टली 8 मीटर ट्रेवल करेगा टुवर्ड्स द शोर, तो नेट डिस्टेंस इसका 20 माइनस एट यानी कि 12 मीटर हो जाएगा। तो ऑप्शंस में भी गिवन है, पर ये ऑप्शन गलत है। यहाँ पे क्या होगा, जब बॉय इसके ऊपर बोट के ऊपर आगे बढ़ेगा तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये बॉय अपने पैरों से बोट को पीछे की तरफ का फोर्स दे रहा है और उसी के बराबर का रिएक्शन फोर्स बॉय को मिल रहा है, जिसकी मदद से वो आगे बढ़ पा रहा है। सो बॉय को बोट की तरफ से फोर्स मिल रहा है, रिएक्शन फोर्स, और बॉय बोट के ऊपर भी फोर्स लगा रहा है। सो ये एक इस सिस्टम का, बॉय बोट सिस्टम का इंटरनल फोर्स है। सो इस इंटरनल फोर्स की वजह से बोट के रिलेटिव में बॉय का तो मोशन हो रहा है, पर बॉय के रिलेटिव में बोट का भी मोशन होगा, क्योंकि बोट पीछे की तरफ उसको भी फोर्स लगेगा और यहाँ पे उस बोट के फोर्स को बैलेंस करने के लिए कोई फोर्स नहीं है। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे, क्योंकि हमें बोला गया है कि assume no friction between boat and water, so यहाँ पे इसमें कोई फोर्स का लॉस नहीं होगा। जितना फोर्स बॉय के ऊपर लगेगा बोट की तरफ से, उतना ही फोर्स बोट के ऊपर भी लगेगा बॉय की तरफ से। तो हम यहाँ पे अब इस बॉय बोट सिस्टम का, सपोज अगर हम ये सिस्टम मान लें तो इस सिस्टम में कोई, हम देख पा रहे हैं कि कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, बॉय और बोट में आपस का ही फोर्स है। तो इसमें यहाँ पे नेट जो मोमेंटम है वो कंजर्व्ड रहेगा। सो मोमेंटम कंजर्व्ड रहेगा तो मास इंटू डिस्प्लेसमेंट भी कंजर्व्ड रहेगा। सो अब यहाँ पे लिख सकते हैं कि अगर नेट मोमेंटम कंजर्व्ड है, यानी M V M one V one is equal to M two V two अगर हम कह दें, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि mass of buoy into displacement of buoy x one is also equal to mass of boat into displacement of boat. So अब यहाँ पे क्या हुआ है, बॉय आगे तो आया है पर बोट भी पीछे चली गई है। सो, हम इसे कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कुछ डिस्टेंस दूर बोट पीछे सरक गई है। सो, ये डिस्टेंस सपोज हमारा एक्स है। सो बॉय तो यहाँ पे आ गया अपने ओरिजिनल पोजीशन के 8 मीटर दूर, पर इसे एक्स डिस्टेंस पीछे भी जाना पड़ा क्योंकि बोट भी ओवरऑल पीछे चली गई। सो अब इसका जो next distance from the shore है वो कितना है, distance of buoy from the shore, इसे हम लिख सकते हैं ओरिजिनली ये 20 मीटर के डिस्टेंस पे था, इसके बाद ये 8 मीटर आगे आया, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं 20 माइनस एट, बट बोट पीछे चली गई और एक्स डिस्टेंस, तो ये भी बॉय को भी एक्स डिस्टेंस पीछे जाना पड़ा बोट के मोशन के कारण। तो अगर हमें अब यहाँ पे ये रिलेशन मिल जाएगा, distance of the buoy from the shore is 12 plus x. तो हमें अगर एक्स नोन हो तो हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो एक्स की वैल्यू हम इस इक्वेशन से निकाल सकते हैं। यहाँ पे एम वन जो है ये बॉय का मास है, तो बॉय का मास है टेन के जी और जो इसका डिस्प्लेसमेंट है एक्स वन ये कितना है, जो एक्स वन डिस्प्लेसमेंट है ये है एट माइनस एक्स के बराबर, क्योंकि ये एट डिस्टेंस तो इधर गया पर इससे ये एक्स डिस्टेंस पीछे भी आ गया। So ten ten into eight minus x ये बराबर होगा बोट के लिए जो एम टू वी टू है, एम टू एक्स टू है उसका प्रोडक्ट। सो बोट का मास है फोर्टी के जी और बोट का डिस्प्लेसमेंट हुआ है एक्स के बराबर। तो यहाँ से हम इक्वेशन लिख सकते हैं टेन इंटू एट यानी eighty minus ten x is equal to forty x, और इसके बाद हम यहाँ से लिख सकते हैं fifty x is equal to eighty which implies x is equal to one point six. So अब हमें एक्स पता चल गया, तो डिस्टेंस ये डी सपोज अगर हम इससे कहें तो डी क्या आएगा ट्वेल्व प्लस वन पॉइंट सिक्स के बराबर और थर्टीन पॉइंट सिक्स। सो जो बॉय का अभी भी डिस्टेंस होगा शोर से वो ट्वेल्व नहीं होगा, वो थर्टीन पॉइंट सिक्स मीटर के बराबर होगा। So option two is the correct answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।